भारत में धर्म के आधार पर नागरिक्ता देने का बिल पहली बार पास हुआ बिल में कहा गया है कि पाकिस्तान, बांगलादेश, अफगानिस्तान में प्रतारत अल्थ संख्यकों को भारत में नागरिक्ता मिलेगी लेकिन धर्म को राश्ट्रियता का आधार बनाने बाले पाकिस्तान में सिर्फ हिंदूओं पर ही नहीं, इसाईयों पर भी अत्याचार होता है वहीं भारत में ये बात फैलाई जा रही है कि पाकिस्तान में हर हिंदू का धर्मांतरन होता है और वहां हिंदू की आबादी ना के बराबर है गई है लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है पाकिस्तान में हिंदू की आबादी के बढ़ने की रफतार भारत में हिंदू की आबादी बढ़ने की रफतार से कही जादा है पहले जान लीजिये कि नागरिक्ता संशोधन बिल पर हुई बहस के दोरान पाकिस्तान की हिंदू आबादी के बारे में किस कदर जूट बोला गया था ग्रहमंत्री अमज शा ने कहा कि 1947 में पाकिस्तान में 23 फीजदी हिंदू थे लेकिन वही साल 2011 में ये आकडा 3.4 फीजदी रह गया 1951 की जनगर्ना के मताबिक पाकिस्तान में 12.9 फीजदी हिंदू थे बता दें कि पश्चिमी पाकिस्तान में 1.6 प्रतिशत और पूर्वी पाकिस्तान में 22.05 प्रतिशत वही 2011 की जनगर्ना के मताबिक बंगलादेश की कुल आबादी में 8.5 प्रतिशत हिंदू है यानि करीब 1.40.000.000 पाकिस्तान Bureau of Statistics की अनुसार 2017 की जनगर्ना के हिसाब से पाकिस्तान की आबादी 20.70.000.000 है यानि कुल आबादी का 1.6 पीजदी जो 2017 की जनगर्ना के मताबिक 3.3 पीजदी हो गई है हिंदू काउंसल आफ पाकिस्तान की अनुसार हिंदू की आबादी पाकिस्तान में 4 पीजदी है सिंध में सबसे ज्यादा हिंदू आबादी है अल्ग संख्यकों में आबादी के बढ़ने की रफ्तार बहु संख्यकों की तुलना में ज्यादा है इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान में हिंदू पर अत्याचार होते हैं लेकिन इस आधार पर वहां हिंदू की आबादी घटने के बारे में छूट बोल कर भ्रम फैलाने को जायज नहीं कहा जा सकता